गेहूँ की बढ़ती कीमतें सरकार के लिए चिंता का विषय बन चुकी है, साथ ही ऐसे में अगर सरकार अपने खरीद के लक्ष्य से पीछे रह जाती है तो उसे घरेलू स्तर पर गेहूँ की सप्लाई दुरुस्त करने के लिए गेहूँ आयात करना पड़ सकता है या अनाज पर import ड्यूटी कम करने की जरूरत पड़ सकती है। अगर गेहूँ का उठान पर्याप्त नहीं रहा तो सरकार गेहूँ पर निर्यात प्रतिबंधों को मार्च 2025 तक बढ़ा सकती है। उत्पादन में गिरावट के बीच घरेलू सप्लाई कम होने के बाद भारत ने मई 2022 में गेहूँ के निर्यात पर बैन लगा दिया था। वित्तीय वर्ष 2022 से 23 अप्रैल से मार्च में भारत ने लगभग 10 मिलियन मीट्रिक टन गेहूँ निर्यात करने की योजना बनाई थी, लेकिन लगभग 5 मिलियन मीट्रिक टन का निर्यात किया गया। एफसीआई ने अलग अलग राज्यों के करीब 16 लाख किसानों से दो हज़ार दो सौ पचहत्तर रुपये प्रति क्विंटल के न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP पर पैंतालीस हजार करोड़ रुपए का गेहूँ खरीदा है। पंजाब और हरियाणा में इस समय गेहूँ की फसल की आवक अच्छी है। एफसीआई को पंजाब से 130 लाख टन और हरियाणा से 70 लाख टन की खरीद की उम्मीद है। सूत्रों ने कहा कि एफसीआई मई में उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश जैसे कुछ राज्यों में खरीद अभियान तेज कर सकता है, क्योंकि उसे यहां की मंडियों में फसलों के देर से आने की उम्मीद है। मध्य प्रदेश में अब तक गेहूं की खरीद चौंतीस दशमलव छह छह लाख टन ही हुई है, जो पिछले वर्ष की इसी अवधि में पचपन दशमलव पाँच नौ लाख टन थी। बफर स्टॉक के संबंध में केंद्र के पास एक अप्रैल तक केंद्रीय पूल में पचहत्तर दशमलव शून्य दो लाख टन गेहूं था, जबकि उस तारीख को बफर मानक चौहत्तर दशमलव छह लाख टन था। एक जुलाई के लिए बफर मानक दो सौ पचहत्तर दशमलव आठ लाख टन है। केंद्रीय कृषि मंत्रालय के अनुमानों के मुताबिक गेहूँ का उत्पादन फसल वर्ष 2023 से 24 में एक हज़ार एक सौ बीस दशमलव एक नौ लाख टन होगा, जबकि पिछले वर्ष में यह एक हज़ार एक सौ पाँच दशमलव पाँच चार लाख टन था। कुछ राज्यों में उम्मीद से अधिक पैदावार होने पर उत्पादन लगभग एक हज़ार एक सौ पचास लाख टन तक भी पहुंच सकता है। जिस प्रकार की स्थिति वर्तमान में बनी है, उसको देखते हुए गेहूँ के बड़े कारोबारी अनुमान जता रहे हैं कि इस वर्ष सरकार गेहूँ के भाव को नियंत्रित नहीं कर पाएगी, क्योंकि सरकार यदि विदेशों से गेहूँ आयात करने की दिशा में कदम उठाती है तो वहां पर भी सरकार को सकारात्मक स्थिति नहीं मिलेगी। इसके संदर्भ में कहा जा रहा है कि वर्तमान में रूस यूक्रेन के मध्य संघर्ष लगातार चल रहा है, जिसके कारण वैश्विक स्तर पर गेहूँ की डिमांड तेज वाली ही बनी हुई है। इधर दूसरी ओर भारत में गेहूँ के बफर स्टॉक में कमी आने के साथ साथ विदेश में भी गेहूँ की पैदावार इस वर्ष अनुमान के मुताबिक नहीं हो पाई है। रूस एवं यूक्रेन में बड़ी मात्रा में गेहूँ की खेती युद्ध के कारण प्रभावित हुई है, जिसके कारण जहाँ स्थानीय बाजार में गेहूँ की डिमांड अधिक है। यही कारण है कि ग्लोबल मार्केट में गेहूँ के वायदा बाजार में लगातार तेजी आ रही है। व्यापार जानकारों के मुताबिक आने वाले एक वर्ष के दौरान गेहूँ के भाव में तेजी का रुख बना रहेगा। भारत में गेहूँ के भाव तीन हजार पाँच सौ रुपये प्रति क्विंटल तक पहुंचाने की संभावना है। Bureau report, Market Times TV.